सरफरोशी की तमन्ना अब हमारे दिल में है, देखना है जोर कितना बाजुए कातिल में। जय हिंद मेरे प्यारे साथियों, आज मैं आपके सामने Indian Armed Forces के बारे में कुछ चंद बातें, कुछ चंद लाइनें करने जा रहा हूं। जैसे हम Indian Armed Forces की बात करते हैं, हमारी आंखों में चमक पैदा हो जाती है, सीना गर्व से चौड़ा हो जाता है और बाहें फड़क उठती हैं। मेरे प्यारे साथियों, आप में से वो युवा जो देश की सेनाओं में जाकर के देश को बॉर्डर, बॉर्डर को प्रोटेक्ट करके अपने देश की रक्षा करने का काम करते हैं, आज मैं आप लोगों के लिए Indian Armed Forces में, एयरफोर्स में, Navy में जो कमीशन कैटेगरी, जो NDA के थ्रू विद्यार्थी जाते हैं, उसमें मैं आपको जो अपॉर्चुनिटीज हैं, किस तरह से आप एग्जामिनेशन को क्लियर कर सकते हैं, क्या उसके स्टेप्स हैं, ये मैं आपको ब्रीफ करने जा रहा हूं। NDA का जो एग्जामिनेशन है that is conducted by UPSC, Union Public Service Commission. साल में दो बार ये एग्जामिनेशन यूपीएससी कराता है, once in April and once in September. इसकी जो एज लिमिट होती है, दो एज लिमिट होती है एक फॉर्म भरने की, that is fifteen and half to eighteen and half, और एक ज्वाइनिंग की एज होती है that is sixteen and half to nineteen and half. आप इस कंफ्यूजन में नहीं रहिएगा, यहां पर दो एक एज लिमिट होती है। बहुत सारे विद्यार्थी यही सोचते हैं कि साढ़े सोलह से साढ़े उन्नीस साल ये एज लिमिट होती है, याद रखिएगा इसमें दो एज लिमिट होती है। NDA का जो एग्जामिनेशन है इसमें हर साल लगभग 4 से 5 लाख विद्यार्थी एग्जामिनेशन में अपीयर होते हैं। बहुत ही प्रेस्टिजियस प्रतिष्ठा वाली पोस्ट ये होती है, अपने देश की सेवा करने का मौका हमें मिलता है, चैलेंजेस को फेस करने का मौका हमें मिलता है। NDA के एग्जामिनेशन में दो स्टेप हैं, एक रिटन का एग्जाम है और दूसरा एसएसबी इंटरव्यू है। रिटन में आपको दो क्वेश्चन पेपर देने होंगे, एक जीएटी का क्वेश्चन पेपर होगा, जनरल स्टडीज, जनरल साइंस और जनरल इंग्लिश का। दूसरा मैथमेटिक्स क्वेश्चन पेपर होगा जिसमें 120 क्वेश्चंस होंगे और ये 300 मार्क्स का है। जीएटी का जो क्वेश्चन पेपर है 150 क्वेश्चंस होंगे और 600 मार्क्स का होगा। After clearing the written examination you will proceed further for the SSB interview. आप रिटन पास करके आगे बढ़ेंगे और एसएसबी इंटरव्यू के लिए जाएंगे। एसएसबी इंटरव्यू ये आपके एग्जामिनेशन का सेकंड फेज है।
यहां पर आपको फोर डेज फाइव डेज का एसएसबी इंटरव्यू होता है, जिसमें डे वन से लेकर के और डे फाइव तक की फाइव तक की पूरी प्रोसेस होती है। अगर आप एग्जामिनेशन को क्लियर कर लेते हैं, रिटर्न में आपने क्लियर किया, एसएसबी इंटरव्यू पास करते हैं, तो you are called that you have been recommended, यानी आप रेकमेंड हो गए। रेकमेंड होने के बाद आपको ऑल इंडिया मेरिट बनेगी। ऑल इंडिया मेरिट के अकॉर्डिंग जैसी आपकी चॉइस होगी, जैसी आपके प्रेफरेंस होगी, इधर आर्मी, एयरफोर्स और नेवी, और आपकी मेरिट के अकॉर्डिंग, आपकी चॉइस के अकॉर्डिंग आपका सिलेक्शन आर्मी में, एयरफोर्स में या नेवी में होगा। आप जब एग्जामिनेशन को पास करने के बाद ट्रेनिंग के लिए जाते हैं तो फोर इयर्स की आपको ट्रेनिंग दी जाती है। फोर इयर्स की ट्रेनिंग के बाद अगर आप आर्मी में सिलेक्शन आपका हुआ है तो you will become a lieutenant. अगर एयरफोर्स में सिलेक्शन हुआ है तो you will become a flying officer, और नेवी में अगर आपका सिलेक्शन हुआ है you will become a sub lieutenant. Four years की बच्चों आपको ट्रेनिंग दी जाएगी। फोर इयर्स की ट्रेनिंग के बाद आप अपने जो रेस्पेक्टिव जिसमें भी आपका सिलेक्शन है वहां जाकर के देश की सीमाओं को प्रोटेक्ट करने का, देश की सेवा करने का पुण्य बेहतरीन कार्य आप करेंगे। तो वो सारे विद्यार्थी जो डिफेंस फोर्सेस में जाकर के, डिफेंस फोर्सेस में हालांकि कमीशन और नॉन कमीशन हर तरह की पोस्ट होती हैं। कमीशन में NDA और CDS होता है, नॉन कमीशन में इस समय अग्निवीर के थ्रू सारी जो वैकेंसीज हैं वो फिल की जाती हैं। तो अगर आपने NDA के थ्रू डिफेंस में जाकर के देश की सेवा करने का संकल्प लिया है तो ये आपके लिए बेहतरीन और सही उपयुक्त समय है कि आप अपनी कमर कसें और डिफेंस की तैयारी के लिए आगे आएं। Till then enjoy yourself. Thank you so much. जय हिंद, जय भारत।